नमस्कार दोस्तों, मैं सुजय कुमार और आपके अपने चैनल SUJAYFANTASY में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग फिर से एक वीडियो नया लेकर के आ रहे हैं जिसमें आप हाई इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। ठीक है, वीडियो को ऐसा भी बिल्कुल भी मत करना कि जो मैंने बोला आपको कि यहाँ हाई इन्वेस्टमेंट करना है और डायरेक्टली जाकर के आप हाई इन्वेस्टमेंट करना है, ऐसा बिल्कुल ही मत करना। मैं आपको इस वीडियो में पूरे चीज़ शेयर करने वाला हूँ आपके साथ, और उसके बाद आपको सोचना है कि लो करना है, हाई करना है, मीडियम करना है, कैसा इन्वेस्टमेंट करना है, सारा आपको मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। वीडियो को ध्यान से देखोगे, I hope मैं जो आपको बताने वाला हूँ, और उसके बाद जो भी आप मतलब जो भी निकल के आएगा ना रिजल्ट, उसके बाद फिर मैं आप, अपना जो भी आपका राय होगा उसके बाद आप इन्वेस्टमेंट करोगे। इससे पहले मैं बता दूँ कि यहाँ से New Zealand women, India women का भी आ, जो आपका मैचेज वगैरह है ये हम लोग कवर कर रहे हैं। बहुत सारे मैचेज हम लोग फॉलो कर रहे हैं, जैसे Baiju Bengal women T twenty हो गया भाई। अगर देखो अभी मैंने एक कॉन्टेस्ट लगा रखा है, यहाँ देखो अट्ठाईस कॉन्टेस्ट, अगर यहाँ से देखोगे ना भाई तो सारे के सारे मैंने विन कर रखे हैं। तो भाई अगर आप भी विन करना चाहते हो तो कर सकते हो। आ जाते हैं हम लोग पहले स्टैट्स के ऊपर, और यहाँ से पहले हम लोग स्टैट्स वगैरह देख लेते हैं। देखो इस मैच में बहुत सारे जो प्लेयर हैं ना खेलने वाले नहीं हैं, जिनका करीब अस्सी परसेंट नब्बे परसेंट मतलब सिलेक्शन बहुत ज़्यादा हाई है उनका। तो वीडियो को ध्यान से देखोगे, I hope मैं जो आपको बताऊंगा उसे आप फॉलो करके चलोगे और उसके बाद अपना इन्वेस्टमेंट लगा इन्वेस्टमेंट जो आपका है उस अपना सेटअप करोगे। ठीक है, तो यहाँ से पहले हम लोग डिस्कस कर लेते हैं विक्टोरिया के प्लेयर के स्टैट्स के ऊपर। तो यहाँ से अगर देखोगे तो ये अभी तक पांच मैचेस जो रिसेंटली खेल के आ रही है ना इनकी टीम शेफील्ड शील्ड में। शेफील्ड शील्ड का मतलब ये भाई चार दिन का टेस्ट होता है, इंपॉर्टेंट है, आप बात को समझ लो यहाँ पर, ताकि आपके लिए भी फायदा रहे मेरे लिए भी फायदा रहे। ठीक है, उसके बाद यहाँ से तीन मैचेज इनका ड्रॉ हुआ है और दो मैचेज इन्होंने विन कर रखा है। प्लस पॉइंट ये बनता है ना इनका कि अभी तक इन्होंने एक भी मैचेज हार नहीं रखा है भाई। ठीक है, ताकि आप समझ सको कि ये किस लेवल की टीम है और उस हिसाब से अपना इन्वेस्टमेंट वगैरह जो आपका प्लान है उस सेटअप करोगे। तो यहाँ से मैं बता दिया आपको सारा कुछ, ये आ, मैंने यहाँ पर लिख रखा है जो भी, तो उस हिसाब से फॉलो करके चलोगे। और यहाँ से जो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ उससे पहले देखो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आप हमारे telegram channel से जुड़ जाओ। आपकी मर्जी है जुड़ना नहीं जुड़ना, लेकिन मैं आपको तो बोलता रहूँगा ना भाई, because सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम आपके लिए यही है। और because final team वगैरह सारा कुछ इन्फॉर्मेशन मैं डिटेल से आपको टेलीग्राम पे ही देने वाला हूँ, तो जल्दी से जाओ। और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में भी मैं पिन कर रखा हूँ आपको टेलीग्राम का लिंक, तो वहाँ से भी आप जाकर के ज्वाइन कर सकते हो। तो जितना जल्दी हो सकता है जाकर के ज्वाइन करो। और बाकी हम लोग यहाँ पर अभी समझाने वाले हैं, उसके बाद चलेंगे dream11 पे और उसके बाद चल के हम लोग dream11 का प्लान वगैरह सेट करेंगे, कितना इन्वेस्टमेंट करना है इस मैच में आपको, ठीक है, और कौन से मेंबर वाले कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना है, सबसे इंपॉर्टेंट कब ज्वाइन करना है, सारा कुछ आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूँ। वीडियो को ध्यान से देखोगे, I hope मैं जो जो चीज़ आपको बताने वाला हूँ उसे एक एक चीज़ फॉलो करोगे और उसके बाद अपना इन्वेस्टमेंट सेट करोगे। तो यहाँ से देखो कैप्टन आपको दिख जाने वाले हैं पीटर हैंड्सकॉम, और ये सारे प्लेयर आपको खेलते हुए दिख जाने वाले हैं दोस्तों। ठीक है, विथ बैटिंग ऑर्डर भी शायद मैंने लिख रखा है। चलो तो यहाँ से जो जो मतलब देखो विक्टोरिया का तो जो स्क्वाड है अनाउंस हो चुका है, और मैं आपको कंफर्म बता दूंगा कि कौन से प्लेयर आपको खेलते हुए दिख जाएंगे, उन्हीं प्लेयर को हम लोग रोटेट करके चलेंगे अपने टीम में। यहाँ से जेम्स सीमर खेलने वाले हैं नहीं, तो इनके बारे में ध्यान भी मत देना। मार्कस हैरिस इनका अगर देखोगे तो अंठावन पाँच एक जीरो नौ बयालीस अच्छे खासे प्लेयर हैं, बट ज़्यादा हाई रिकमेंडेशन दूंगा नहीं, अपने टीम में सिर्फ रख सकते हो इनको और अपने टीम में ट्राई करके चल सकते हो, तो ज़्यादा इनके बारे में मैं बोलूँगा नहीं दोस्तों, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं हम लोग नीचे, पीटर हैंड्सकॉम, टेस्ट के प्लेयर बहुत तगड़े वाले हैं ये। अगर इनका जो रिसेंटली अभी तक का परफॉर्मेंस देखोगे तो एक शतक, दो शतक बंदा, और यहाँ तीसरा शतक भी बन जाता, बट यहाँ पर अच्छे खासे ये प्लेयर हैं, अंडरस्टिमेट बिल्कुल भी मत करना इन्हें, और अपने टीम में आग बंद करके रोटेट कर लोगे। क्या समझे, कैप्टन बीसी के अच्छे खासे चॉइसेस हैं grand league as well as small league दोनों के लिए। निक मैडिसन, अगर इनके बारे में बताऊं, बिरासी दो एक सौ अट्ठाईस तैंतीस सतासी चार और सॉरी दो और एक इकतालीस रन, अच्छे खासे प्लेयर ये भी हैं, इनको भी अंडरस्टिमेट बिल्कुल ही मत करोगे। और इनका स्क्वाड में नाम है भाई, तो इस मैच को खेलने वाले हैं, तो अंडरस्टिमेट नहीं करोगे, अपने टीम में ट्राई करोगे। मैथ्यू शॉर्ट आपके लिए बेस्ट पिक में रहने वाला है, टेस्ट मैच में अच्छे खासा प्लेयर है, और देखो यहाँ पर आपको विकेट रन दोनों अच्छा खासा करता हुआ दिख जाएगा, तो थोड़ा देख करके चलोगे, अपने टीम में रोटेट करोगे तो देख लेना यहाँ से। उसके बाद है सैम हार्पर, देखो इनका भी जो रिसेंटली जो भी स्टेट रहा है ना, कुछ तो दस रन के अंडर में ही रहा है, और यहाँ तो कुछ खास रहा नहीं है। लास्ट वाले मैचेज में सिर्फ एक सौ छः रन का बंदा पारी खेल लिया था, पता नहीं कैसे, बट उस बेसिस पे तो हम लोग ट्राई नहीं करेंगे, सिर्फ एक मैचेज के बेसिस पे। तो बाकी जो उनसे पहले इनका जो रिकॉर्ड रहा है ना भाई, वो बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं रहा है, तो इस बेसिस में हम लोग इनको ग्रैंड लीग में रोटेट करेंगे। ऐसे ऐसे प्लेयर आपको ग्रैंड लीग विन कराते हैं, स्मॉल लीग नहीं, ठीक है। जेम्स पैटिसन, इनके बारे में बताऊं तो बंदा बैटिंग भी थोड़ा बहुत कर लेता है, बॉलिंग भी कर लेता है, मुंबई इंडियंस की तरफ से खेल भी रखा है आईपीएल में, अगर आपको मालूम होगा इनके बारे में तो। तो अच्छे खासा प्लेयर है, बिल्कुल अपने टीम में रोटेट करोगे, टेस्ट में अच्छे खासा ही आपको परफॉर्मेंस करता हुआ दिखेगा, विकेट भी अच्छा खासा चटकाता हुआ दिखेगा। विल सदरलैंड, इनके बारे में थोड़ा मैं बताऊँ, देखो इनके और गुरिंदर सिंधु, ये दो प्लेयर के बारे में मैं कंफ्यूजन में हूँ थोड़ा कि दोनों में से किसे रोटेट करना है अपनी टीम में। यहाँ से देखो जीरो रन जीरो विकेट है, चौदह तेईस तेईस रन एक विकेट एक विकेट तीन विकेट दो विकेट एक विकेट, अच्छे खासा बैट्समैन बॉलर सॉरी बॉलर है, तो अपने टीम में देखोगे अगर इनका जगह बन पाता है तो बिल्कुल रोटेट करोगे, वरना आप छोड़ भी सकते हो इनको। अगर दो दो प्लेयर है कन्फ्यूजन मैं अभी बताऊंगा जब मैं आपको ले चलूंगा dream11 team के ऊपर। तो मिचेल पैरी हैं, इनके लिए आपके बेस्ट चॉइस में रहने वाले हैं, तो इनको आप आंख बंद करके ट्राई कर सकते हो, अच्छे खासे प्लेयर हैं, बट ज़्यादा हाई रिकमेंडेशन दूंगा नहीं। हाँ पहले इसके मैचेज में अच्छे खासा विकेट इन्होंने निकाल रखा है, चार विकेट दो विकेट एक विकेट, और यहाँ देखोगे तो जीरो एक विकेट, तो अच्छे खासे बैट्समैन है, आप ट्राई करके चल सकते हो, ठीक है। लेकिन ज़्यादा हाई रिकमेंडेशन दूंगा नहीं, बंदा का मतलब बंदा इस मैच को खेलने वाला है और स्क्वाड में नाम भी है तो आपको खेलता हुआ दिखेगा ही, तो इनके ऊपर थोड़ा फोकस करोगे। विल पार्कर नहीं खेलने वाला है और खेलेगा भी तो क्या कर लेगा भाई, तो इनको हम लोग रोटेट नहीं करेंगे। स्कॉट बॉलैंड तगड़ा वाला स्टैट्स देता है भाई ये, पहले बॉलिंग करेगा तो कैप्टन तो डिफॉल्ट मेरी टीम का ये रहने वाला है, आंख बंद करके। पहले मैं बता दूं, देखो बहुत सारे लोग होते हैं जो वीडियो का आते हैं डायरेक्टली स्किप करके लास्ट में जाएंगे, टीम वगैरह लेंगे और काम करेंगे, तो ऐसा बिल्कुल ही मत करना आप, बाकी आपका मर्जी है, जो भी आपको अच्छा लगे वैसा करना। यहाँ देखोगे तो चार विकेट दो विकेट तीन चार एक पाँच तीन तीन, तो मतलब बंदा बहुत तगड़ा वाला है और आपको अच्छा खासा स्टार्ट देता हुआ दिख जाएगा, तो इनको इनसे बिल्कुल भी अंडरस्टिमेट मत करना। जैन हॉलैंड आपके टीम में होने चाहिए, अच्छे खासा प्लेयर है ये भी, तो इनको भी आप लोग रोटेट कर लेना।
तीन चार विकेट ये भी निकालता है, तो कैप्टन वाइस कैप्टन के अच्छे खासे चॉइसेस में ये भी रहेगा। जोनाथन मार्लो, अब इनका थोड़ा इशू रहता है, देखो इनका वनडे में बहुत तगड़ा वाला स्टैट्स है, बट टेस्ट में अगर देखोगे तो मुझे तो कुछ खास खास चॉइसेस इनका लगा नहीं है, बट अगर आपके टीम में जगह बन पाता है, आप रिस्क टेकर हो तो इनको बिल्कुल रोटेट करोगे अपनी टीम में, बट बंदा ज़्यादा आपको बॉलिंग बैटिंग करता हुआ दिखेगा, बॉलिंग तो करेगा ही नहीं, जो भी करेगा आपको बैटिंग से ही करेगा, ठीक है। ट्रेविस डीन, एक मैच में एक सौ चौवालीस रन का बंदा पारी खेल रखा है और बाकी सिंपल सा स्टैट्स है इसका, अगर ट्राई करना चाहते हो तो बिल्कुल ट्राई करके चल सकते हो। उसके बाद बात करते हैं टॉड मर्फी, मुझे तो कुछ खास चॉइसेस लगा नहीं है, ग्रैंडली फोकस करोगे तो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। मैकेंजी हार्वे यहाँ से कोई खेलने वाला है नहीं, बाकी बिकॉज किसी का भी स्क्वाड में नाम नहीं है तो मैं किसी के बारे में ज़्यादा हाई रिकमेंडेशन दूंगा नहीं, बिकॉज ये सारे प्लेयर खेलने वाले हैं नहीं। बाकी अगर कोई खेलता भी है तो मेरे स्टैट्स तो आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म वगैरह कर ही दूंगा। तो चलो अब एक टीम के बारे में डिस्कशन हो गया, अब दूसरी जो टीम है उनके बारे में डिटेल से जानते हैं। तो सबसे पहले मैं बता दूं दोस्तों कि वीडियो अगर अच्छी लग रही है, इन्फॉर्मेटिव लग रहा है, बिल्कुल लग रहा है, एक काम करो लाइक कर दो यार, और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल करके जुड़ जाओ, ताकि जो भी मैं आपको वीडियो रोजाना चार से पाँच वीडियो देता हूं उसको नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, ठीक है। तो चलेंगे हम लोग जल्दी से नेक्स्ट टीम के ऊपर और उसके बाद इस टीम के बारे में डिटेल से बात करने वाले हैं, जो कि क्वींसलैंड की टीम है। इनके बहुत सारे प्लेयर मेरे हिसाब से नहीं खेलने वाले हैं, बाकी देखते हैं क्या होता है। यहाँ देखो ये सारे इनका जो अभी रिसेंटली जो टीम का स्टैट्स वगैरह रहा है उस बेसिस पे मैं बता रहा हूँ। तो देखो एक विन, दो विन, तीन विन, दो लॉस और दो ड्रॉ, ठीक है। और ये भी मैच ये लॉस ही करने वाली है बिकॉज सामने वाली टीम बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, जैसे कि विक्टोरिया की टीम, जैसा कि मैंने आपको दिखाया है। और बाकी जो इनके प्लेयर हैं, इंपॉर्टेंट प्लेयर जो हैं, वो आपको खेलते हुए नहीं दिखने वाले इस मैच में, तो इनके ऊपर भी थोड़ा देख करके चलोगे। बाकी सारे प्लेयर खेल, बाकी आपकी मर्जी है, जैसा आपको अच्छा लगे आप ट्राई कर सकते हो। क्वींसलैंड के प्लेयर के बारे में डिटेल्स अगर यहाँ से बात करेंगे तो ब्रीस स्ट्रीट, ये आपको बंदा खेलता हुआ दिखेगा, छियालीस उनसठ सतासी छः पाँच और चौदह रन का पारी भी खेल रखा है। इंपॉर्टेंट प्लेयर है, आप बिल्कुल भी इसे मिस मत करना अपनी टीम में, आग बंद करके रोटेट करोगे। और इसमें देखो लास्ट के रिसेंटली कुछ खास कर नहीं रहा है, बट उससे पहले अच्छा खासा बैट्समैन रह चुका है, मतलब शेफील्ड शील्ड में अच्छा खासा स्टैट्स इसका रहा है। जॉय बंस इस मैच को खेलेगा भी तो क्या कर लेगा भाई, कुछ कर, करेगा नहीं, मुझे तो कुछ खास चॉइस लगेगा नहीं। पहले बैटिंग करेगा तो ही इनके बारे में सोचना। देखो मार्नस लम्बुछाने और उस्मान ख्वाजा मेरे हिसाब से इस मैच को ये मिस करने वाले हैं मेरे हिसाब से। हो सकता है खेल जाए या नहीं खेलें, मैं ज़्यादा हाईली रिकमेंडेशन दूंगा नहीं, बट कम चांसेज है कि आपको खेलता हुआ दिखे, ठीक है। तो देख देख करके चलना। उसके बाद मैट रेंसो, यहाँ देखो तो ग्यारह जीरो विकेट, जीरो विकेट, तीन रन, इकतालीस रन, नौ, तैंतालीस, चौंतीस, उनतीस, दस, बारह, बारह, अच्छे खासा प्लेयर है। आप ठीक ठाक देखो प्लेयर बहुत तगड़ा वाला है, बट परफॉर्मेंस इसका जो है मतलब कुछ दिन से अच्छा नहीं जा रहा है, तो उस वजह से मैं ज़्यादा हाई रिकमेंडेशन दूंगा नहीं इनको कि आप रोटेट करो या फिर मतलब आपको ट्राई करना होगा तो कर सकते हो। जिमी पियर्सन अच्छे खासा प्लेयर है और इनके बारे में थोड़ा सोच के चलना, अच्छे खासा प्लेयर है इसलिए बिकॉज देखो यहाँ पर बैटिंग पिच होता है, ठीक है, बैटिंग को ज़्यादा सपोर्ट मिलता है बैट्समैन को, तो यहाँ पर जो लेकिन क्या हो रहा है ना भाई कि ये जो बॉलर हो रहे हैं ना, पता नहीं उनका क्या हो जा रहा है, और उसके बाद ये कोई भी प्लेयर चलता हुआ नहीं दिख रहा है। तो जिमी पियर्सन को बारे में थोड़ा ज़रूर सोचना, अगर ये बंदा खेलता है तो खेलेगा ही मेरे हिसाब से, तो अपनी टीम में जरूर रोटेट करोगे। जैक विल्डरमॉथ ठीक ठाक स्टैट्स है इनका, तो इनके ऊपर भी थोड़ा फोकस करोगे, बट ज़्यादा हाईली रिकमेंडेशन दूंगा नहीं कि आप इनको रोटेट करो। पहले बैटिंग करेगा तो जेमी पियर्सन के बारे में भी और यहाँ से जैक विल्डरमॉथ के बारे में भी थोड़ा सोचोगे आप, ठीक है। उसके बाद जेम्स बेजली, मुझे तो कुछ खास लगा नहीं है, ग्रैंडली फोकस करोगे। मार्कस कैटी आपके लिए बेस्ट पिक रहने वाला है, बल्कि कैप्टन वाइस कैप्टन इनको रोटेट करोगे आंख बंद करके, अगर पहले बॉलिंग कर देता है तो ये, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं मैथ्यू कुहनमैन, मेरे टीम में कंफर्म पिक रहेगा, अच्छे खासा प्लेयर है, इनसे अंडरस्टिमेट बिल्कुल भी मत करके नहीं चलना दोस्तों। ब्लैक एडवर्ड्स खेलने वाला है नहीं। उसके बाद यहाँ से आ जाते हैं माइकल नेसर, आपके लिए ठीक ठाक इसमें रहेगा। अगर देखोगे इसे तो दो विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, पाँच विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, तो अच्छे खासा प्लेयर है, अंडरस्टिमेट बिल्कुल भी मत करोगे और अपने टीम में आग बंद करके रोटेट करोगे, ठीक है। गुरिंदर संधू हैं, इनके बारे में थोड़ा ज़्यादा मैं नहीं बताऊंगा बिकॉज देखो छः विकेट तो लास्ट वाले मैच में निकाल सका, निकाल लिया है। उससे पहले अगर देखोगे तो कुछ खास इसका स्टैट्स है नहीं, बट अगर आप ट्राई करना चाहते हो तो बिल्कुल रोटेट करके चल सकते हो, ज़्यादा हाईली रिकमेंडेशन देने वाला हूँ नहीं। जेवियर बार्टलेट, मिचेल सैमसन, देखो इनका स्क्वाड अभी तक अच्छे ढंग से आया नहीं है, बट जो भी मैं आपको बता रहा हूँ उस हिसाब से बता रहा हूँ कि ये सारे प्लेयर नहीं खेलने वाले। अगर इनमें से कोई भी खेलता है तो मैं विथ स्टैट्स तो आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर ही दूंगा। इसीलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ दोस्तों कि आप टेलीग्राम से जल्दी जाकर के जुड़ जाओ, सबसे इंपॉर्टेंट काम आपके लिए वही रहने वाला है। सैम ट्रोफिल ट्रूलॉफ, अगर ये बंदा नहीं खेलने वाला, अगर इनमें से खेलता है तो मैं आपको बता दूंगा टेलीग्राम पे। तो बाकी यहाँ से सारा कुछ मैंने आपके साथ शेयर कर दिया दोस्तों। चलेंगे हम लोग जल्दी से dream11 team के ऊपर, वहाँ चल के हम लोग जल्दी से ड्रीम का टीम वगैरह डिस्कस कर लेते हैं ताकि आपका भी आसानी हो जाए और मेरा भी आसानी हो जाए, बिकॉज सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम तो आपके लिए वही रहने वाला है जो मैं आपको टीम वगैरह सेटअप करके देने वाला हूँ दोस्तों। तो यहाँ से मैंने जो भी एक टीम सेट कर रखा है वो पहले आपको बता देता हूँ। देखो यहाँ से आपके लिए चॉइसेस कौन कौन से रहने वाले हैं। यहाँ से आपके लिए रहने वाले हैं पीटर हैंड्सकॉम, सैम हार्पर और यहाँ से जेमी पियर्सन। ये तीनों बंदा आपको खेलता हुआ दिखेगा, बाकी यहाँ दस दोनों ये खेलने वाला है नहीं। तो तीनों के बारे में अगर मैं ज़्यादा बताऊँ तो पीटर हैंड्सकॉम तो आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक है, इनको तो बिल्कुल भी मत ड्रॉप करना अपनी टीम में। जेमी पियर्सन, इनको आप ट्राई करना है, पहले बैटिंग करेगा तो ठीक है, पहले अगर ये बैटिंग करता है तो ही आप इनको रोटेट करोगे, वरना नहीं रोटेट करोगे, ठीक है। बैटिंग सेक्शन पे मैंने ट्राई कर रखा है, ये दोनों आपको बंदा शायद खेलने के चांसेस कम है, उस्मान ख्वाजा और मानस लमुछाने का, तो थोड़ा देख करके चलोगे। मैंने यहाँ से ट्राई कर रखा है दोस्तों निक मेडिनसन और मैट रेंसियो और ट्रेविस डीन, तीनों को मैंने ट्राई कर रखा है। आप चाहो तो यहाँ से ट्रेविस डीन के प्लेस पे बी स्ट्रीट को ट्राई कर सकते हो अपने ऊपर रिस्क लेकर। मैं अभी के लिए इन्हीं मैं इनको ट्राई करूंगा और यहाँ से मैं रेंसो के प्लेस पे लेकर के चलूँगा ट्रेविस डीन को, जो कि मेरे लिए बेस्ट पिक रहने वाला है। तो मैं ये तीन प्लेयर को रोटेट करूंगा। आप चाहो तो ट्रेविस डीन के प्लेस पे मैट रेंसो को भी ट्राई कर सकते हो, बट मैं अभी के लिए ऐसा नहीं करने वाला हूँ, ये तीन प्लेयर को रोटेट कर रहा हूँ। उसके बाद मार, मार्कस हैरिस है, ये भी आपके लिए अच्छा खासा प्लेयर है, ये भी आपको अच्छा खासा बैट मतलब बैटिंग करता हुआ दिख जाएगा, तो थोड़ा देख करके चलोगे। बाकी हम लोग नीचे से तो कोई खास चॉइसेस लगा नहीं है मुझे जिसे मैं आपको बताऊं। यहाँ से मुझे लग रहा है मैथ्यू शॉर्ट आपके लिए अच्छा खासा कर सकता है, बिकॉज आपको ऑलराउंडर से एक प्लेयर लेना है और इन्हीं को लेकर के चलोगे।
जैक मिल्डरमॉथ हैं, इनके ऊपर भी थोड़ा फोकस करोगे, ये भी बंदा का स्क्वाड में नाम है तो शायद खेलता हुआ दिख सकता है। माइकल नेसर आपको खेलने के चांसेस कम हैं, बाकी खेलेगा तो आपके टीम में कंफर्म पिक रहना चाहिए, ठीक है। बाकी यहाँ से कोई खास मुझे चॉइस लगा नहीं है, एक है विल सदरलैंड, खेलेगा तो आपके टीम में कंफर्म पिक में आना चाहिए दोस्तों, ठीक है। Bowling section, Mark Scatty, James Pattinson, Scott Boland, Matthew Kuhnemann, मैंने ये चार प्लेयर तो कंफर्म है जो मैं अपने टीम में लेकर के चलूँगा ही चलूँगा। एक और पांचवा प्लेयर है जैन हॉलैंड, मैं इनको भी ड्रॉप नहीं करूँगा। एक प्लेयर है गुरिंदर सिंधु, या तो आप गुरिंदर सिंधु के साथ चले जाओ, ठीक है, या फिर अगर आप चाहते हो तो अगर माइकल नेसर खेलता है तो सीधा आप इनको ले लेना, या फिर अगर आप यहाँ से चाहते हो तो जेमी पियर्सन के साथ चले जाओ। बट मैं ऐसा करूँगा नहीं, मैं अभी के लिए लेकर के जा रहा हूँ गुरिंदर सिंधु को, और इस हिसाब से मेरी टीम क्रिएट हो रही है दोस्तों, ठीक है। तो कैप्टन की डिफ़ॉल्ट चॉइस में तो मैं अगर पहले बता दूं, अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करती है, जैसे कि विक्टोरिया की टीम पहले बॉलिंग करती है, तो फिर आप स्कॉट बॉलैंड को डायरेक्टली कैप्टन कर दो आंख बंद करके, और फिर वाइस कैप्टन के सूची में अगर पहले बॉलिंग करे या पहले बैटिंग करे, आप इन्हीं को कैप्टन करोगे, ठीक है। और अगर फिर उसके बाद वाइस कैप्टन के चॉइसेस में पहले बता देता हूँ आपको कि कौन कौन से चॉइसेज हैं वाइस कैप्टन के लिए। तो एक तो है पीटर हैंड्सकॉम, ठीक है, सेकंड है जेम्स पैटिंसन, उसके बाद है मार्क स्कैटी, उसके बाद है आपके लिए कुहनमैन। तो ये सारे जो बॉलर हैं ना, बॉलर ही आपको पाँच छः विकेट सात विकेट निकालते हुए दिखेगा, तो देख करके चलोगे। कैप्टन वीसी भी आप अपने बॉलर में ही से किसी को रोटेट करोगे। तो मैंने अभी के लिए स्कॉट बॉलैंड को कैप्टन किया है दोस्तों, और वाइस कैप्टन अगर मैं किसी को करूंगा तो थोड़ा मैं लेकर के चलता हूं, या तो मैं पीटर हैंड्सकॉम को कर दूंगा या फिर मार्क स्कैटी के साथ चले जाऊंगा। तो मैं अभी के लिए मार्क स्कैटी के साथ जा रहा हूँ वाइस कैप्टन की चॉइसेज में, और बाकी जो भी फाइनल टीम होगा मैं आपको टेलीग्राम पर ही दूंगा। तो इसलिए बोल रहा हूँ दोस्तों कि बार बार कि आप टेलीग्राम से जल्दी जाकर के जुड़ जाओ, अगर नहीं जुड़े हो तो, because सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम आपके लिए वही रहने वाला है, नहीं तो आपका बहुत बड़ा नुकसान होगा, और नहीं तो अगर आप जुड़ जाते हो तो फिर बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है। तो बाकी आपकी मर्जी है, जैसा आपको अच्छा लगे वैसा कर सकते हो। वीडियो को लाइक वगैरह करते रहना, ताकि आप जो भी आ, मेरा मतलब ये वीडियो में रहने वाला है सारा कुछ मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। और हंड्रेड प्लस लाइक आप कर दोगे तो भाई ऐसा बोल दे रहा हूँ कि तुम कंफर्म विनिंग कराऊंगा अगर आप हंड्रेड प्लस लाइक कर देते हो तो, ठीक है। बाकी मैंने आपके साथ सारा कुछ शेयर कर दिया है, और फिर हम लोग जो भी है एंड तक को वीडियो को देखने के लिए सबसे पहले मैं आपके लिए धन्यवाद बोलना चाहूँगा। तो मिलते हैं हम लोग दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नए मदर ट्रिक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, अपना ख्याल रखिए दोस्तों, जय हिंद।